हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी सही होंगे। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके सामने एक नया चैप्टर साधारण ब्याज। साधारण ब्याज का ये पहली वीडियो है और हमने भी पिछली वीडियो में आपको प्रतिशत का चैप्टर कंप्लीट करा दिया है। जिसने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से प्रतिशत का चैप्टर कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए करते हैं अपने टॉपिक को स्टार्ट। साधारण ब्याज। सबसे पहले हम जान लेते हैं ब्याज के बारे में। ब्याज होता क्या है? किसी भी राशि पर मिलने वाला अतिरिक्त धन ब्याज कहलाता है। साधारण ब्याज क्या होता है? मूलधन पर मिलने वाला ब्याज साधारण ब्याज कहलाता है और ये हर वर्ष सेम रहता है। ठीक है, ये था इसका एक मेन बेसिक क्वेश्चन। कैसे आ सकता है? देखिए, जैसे कि मैंने आपको सौ रुपये दिए और मैंने बोला कि मैं आपसे दस परसेंट ब्याज लूँगा और दो साल के लिए मैं आपको ये सौ रुपये देता हूँ। अगर अब मैं उनसे पैसे लूँ दो साल बाद तो वे मुझको कितने रुपए देंगे ब्याज के साथ? तो यहाँ पर देखिए, अगर सौ रुपये दिए मैंने और दस परसेंट का उनसे मैंने ब्याज लिया तो एक वर्ष के लिए भाई सौ गुना दस बटे सौ, तो एक वर्ष में कितने लिए मैंने? दस रुपये लिए। और दूसरे वर्ष के लिए फिर मुझे लेने पड़ेंगे उससे, तो दस रुपये फिर उसने दिए। तो दो वर्ष में कितने रुपये ब्याज दिया उसने मुझे? बीस रुपये ब्याज दिया। अगर टोटल राशि की बात करी जाए यानी कि मिश्र धन, धन के साथ ब्याज देना वो क्या हो जाता है हमारा मिश्र धन। तो उसने कितने रुपए दिए मुझे दो साल में? एक सौ बीस रुपये दिए। यही क्या होता है हमारा, ये ब्याज होता है हमारा और ये होता है हमारा मूलधन। और मिश्र धन क्या होगा हमारा? एक सौ बीस रुपये, यानी कि टोटल धन। टोटल धन टोटल धन क्या होगा? सौ रुपये तो हमने इनको दिए थे, दस रुपये एक साल के लिए उन्होंने ब्याज दिया, दस रुपये एक साल के लिए, यानी कि ये पहला साल ये दूसरा साल, तो दोनों साल का ब्याज और जो हमारा मूलधन था वो कितना हो गया? एक सौ बीस रुपये। यही क्या होता है हमारा मिश्र धन होता है। ठीक, चलिए क्वेश्चन के माध्यम से हम आपको बताते हैं किस तरह से हो गए। साधारण ब्याज का चैप्टर निकालने के लिए हमें पांच चीज़ों की ज़रूरत ज़रूर रहती है। सबसे पहले मूलधन इसमें दिया गया होगा। मूलधन को हम क्या कहते हैं? प्रिंसिपल, जो पी से दर्शाया जाता है। उसके बाद मिश्रधन, वो किससे दर्शाया जाता है? ए से, अमाउंट। उसके बाद दर, दर को क्या कहते हैं? रेट, और इसको हम आर से दर्शाते हैं। समय टी से, टाइम।
और साधारण ब्याज बताना पड़ सकता है तो si simple interest. ठीक है, ये आपको पांच चीज़ें क्वेश्चन जो दिया जाएगा, या तो उसे मूलधन दिया जाएगा, मिश्रधन दिया जाएगा, दर पूछ सकता है, या फिर समय पूछ सकता है, साधारण ब्याज पूछ सकता है। ठीक है, मूलधन अगर नहीं दिया गया तो दर, समय और दिया जाएगा और साधारण ब्याज पूछ सकता है। यानी कि घुमा फिरा कर इस इन्हीं पांचों में को क्वेश्चन रहने वाला है। हम टाइप के अनुसार चलेंगे तो हम पहला टाइप शुरू करेंगे इस वीडियो में। आज क्वेश्चन किस तरह से हो सकता है, देखिए मैं आपको वैसे ही बेसिकली एक क्वेश्चन देकर बताता हूँ और किस तरह से हमें सॉल्व करने हैं। क्वेश्चन ऐसे आ सकता है जैसे कि दर दी गई है हमें बीस परसेंट, ठीक, प्रिंसिपल दिया गया है पच्चीस सौ रुपये। अगर टाइम की बात की जाए तो हमें तीन वर्ष के लिए दिया गया है और हमें बताना पड़ जाए si साधारण ब्याज क्या होगा। तो देखिए हमें ऐसे क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। ये नॉर्मली क्वेश्चन है, आसान से हो जाएंगे। सबसे पहले बीस परसेंट है तो यहाँ पर जो प्रतिशत होता है ये वाला, इसका मतलब क्या होता है सौ। ठीक, अब इसकी हम फ्रैक्शन वैल्यू बनाएंगे और उससे हम जानेंगे तीन चीज़। देखिए एक जीरो से जीरो कटी, दो एकम दो और दो पंजे दस। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या आई, एक बटे पाँच। अब इसमें आपको देखना है हमारे पास जो ऊपर की वैल्यू होती है वो होती है ब्याज, ठीक है, एक वर्ष का ब्याज, और जो हमारे नीचे की वैल्यू होती है वो होता है हमारा मूलधन। ठीक, और अगर हम इसको जोड़ दे, पाँच में एक जोड़ दे, यानी कि ब्याज को मूलधन में जोड़ दिया जाए, ये क्या हो जाता है हमारा मिश्रधन। ठीक, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रखती है अपने आप में। सबसे पहले एक बार और देखिए, ऊपर वाली संख्या होती है ब्याज, वो भी एक वर्ष का, और नीचे वाला होता है हमारा मूलधन। और अगर ब्याज प्लस मूलधन को जोड़ दिया जाए क्या हो जाएगा मेरे पास, मिश्रधन हो जाएगा। ठीक, यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। अब इस क्वेश्चन को सोल्व कैसे करेंगे, देखो हमारे पास क्या एक बटा पाँच, ठीक, ये एक साल का ब्याज और ये हमारे पास क्या है मूलधन है। ठीक है, तो पूछ रहा है साधारण ब्याज। अब यहाँ पर देखो कितने वर्ष के लिए है, तीन वर्ष के लिए, तो गुना तीन, ये हो गया तीन वर्ष के लिए, क्योंकि ये तो एक वर्ष का था, यहाँ पर हो गया तीन वर्ष के लिए। ये तो हो गया हमारा ब्याज, ठीक है, तीन ही कम तीन, यानी कि तीन बटे पाँच, ये हो गया हमारा ब्याज और ये आ गया हमारे पास मूलधन।
ठीक है, गया है पच्चीस सौ रुपये। अब हमें एक वर्ष का निकालना है तो पाँच पंजे पच्चीस, ये आ गया पाँच सौ। हमें क्या निकालना है, साधारण ब्याज। तो जो ऊपर जो ब्याज है इसकी गुना इसमें कर दो, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह सौ। ये क्या आ गया हमारे पास, साधारण ब्याज आ चुका है। साधारण ब्याज। मिश्रधन की अगर बात करी जाए तो हमें को क्या करना है, पाँच और तीन आठ, तो आठ की गुना पाँच सौ में कर दो, आठ पंजे चालीस, ये आ गया हमारे पास चार हज़ार रुपये। ठीक, वैसे भी अगर देखा जाए पच्चीस सौ में, पच्चीस सौ में डायरेक्ट ही करा जाए तो पंद्रह सौ रुपये जो ब्याज है हमें जोड़ देंगे तो कितना आता है, जब भी हमारे पास चार हज़ार रुपये आ जाता है नॉर्मली। और अगर इस विधि से निकाला जाए, इस वाली विधि से अगर निकाला जाए तो जब भी हमारा क्या आएगा, आंसर चार हज़ार ही आएगा। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से समझ चुके होंगे। अब इसी प्रकार हम क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं, देखते हैं कौन उस क्वेश्चन को सोल्व करता है और कौन इन क्वेश्चनों में कंफ्यूज होता है। क्वेश्चन है, चार हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो क्वेश्चन को अगर शॉर्ट में लिखा जाए तो देखिए क्या है भाई, प्रिंसिपल कितना है, चार हज़ार रुपये है, और रेट की अगर बात करी जाए तो कितना है, पाँच प्रतिशत। अगर टाइम की बात करी जाए तो कितना है, चार वर्ष। और हमें क्या बताना है, si साधारण ब्याज, ठीक, ये बताना है। तो आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले तो फ्रैक्शन बनानी है किसकी, पाँच परसेंट की। तो पाँच बटे सौ, पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस, एक बटा बीस, ये आ गया हमारा ब्याज और ये आ गया हमारा मूलधन। अब कितने वर्ष के लिए ब्याज है, चार वर्ष के लिए, गुणा चार, तो चार बटे बीस, ये तो आ गया हमारा मूलधन और ये आ गया हमारा ब्याज। ठीक, अब क्वेश्चन में क्या दिया गया है भाई, मूलधन। मूलधन में कितना दिया गया है, बीस के बराबर कितना, चार हजार दिया गया है। तो एक वर्ष का निकाल लो, बीस कम बीस और बीस दूनी चालीस, कितना आया, दो सौ रुपये। ठीक, वो पूछ रहा है साधारण ब्याज, तो साधारण ब्याज निकालने के लिए जो चार है ये इसमें गुणा कर दो बस, यहाँ पर चार की गुणा होगी, चार दूनी आठ, कितना आ गया, आठ सौ रुपये। ये क्या आ गया मेरे पास, साधारण ब्याज। और अगर मिश्र धन की बात करें, अगर यहीं के यहीं मिश्र धन की बात करें कि मिश्र धन कितना होगा, तो बीस प्लस चार कितना हो गया, चौबीस, तो चौबीस गुना दो सौ, चौबीस गुना दो सौ, तो चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस सौ रुपये वो क्या हो गया, मिश्र धन हो गया टोटल। अड़तालीस सौ रुपये क्या हो गया मेरे पास, मिश्र धन हो चुका। ठीक, उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अगर नहीं समझ में आया क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। देखिए कैसे, इस क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से कैसे सोल्व करेंगे। देखो भाई, चार हज़ार रुपये है, कितने वर्ष के लिए, चार वर्ष के लिए, तो पाँच परसेंट का ब्याज है, कितना हो गया, पाँच चौक बीस, तो सीधा सीधा बीस परसेंट निकाल दो, दो जीरो से दो जीरो ख़त्म, और चार दूनी आठ, यानी चालीस दूनी अस्सी, एक जीरो एक, आठ सौ रुपये सीधा सीधा आ गया हमारा आठ सौ रुपये। अगर मिश्र धन की बात करें, पहले कितना था, चार हज़ार रुपये था, अब कितना ब्याज आ गया उस पर आठ सौ रुपये, तो चार हज़ार प्लस आठ सौ कितना आ चुका मेरे पैंतालीस सौ रुपये। हम ऐसे भी डायरेक्ट क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, लेकिन वो ट्रिक हमें समझनी ज़रूरी है, वो आगे काम आएगी। ठीक है, ये अभी तो हमने निकाल दिया सीधा सीधा आठ सौ रुपये ब्याज आया, और अगर टोटल धन की बात करें तो कितना हो गया, अड़तालीस सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर टू, नौ सौ रुपये का दो वर्षों में पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज क्या होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन पढ़ना है बस, और डायरेक्ट सबसे पहले हम डायरेक्ट निकालते हैं, कैसे निकलेंगे भाई, नौ सौ गुणा भाई दो वर्ष है और पाँच परसेंट है, पाँच दूनी दस बटे सौ, दो जीरो जीरो ख़त्म, दस नाम नब्बे, ये आ गया मेरे पास दो वर्ष का ब्याज, तो नब्बे रुपये आ गया मेरे पास ब्याज। पहले कितना धन था वो, नौ सौ रुपये था, और अब ब्याज के साथ कितना आगे आ चुका मेरे पास, नौ सौ नब्बे रुपये। ये क्या आ गया मेरे पास, मिश्र धन आ चुका है। ठीक, नौ सौ नब्बे रुपये हमारा क्या हो गया, मिश्र धन हो चुका। इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से सोल्व करी जाए तो कितने परसेंट है, पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत है तो पाँच बटे सौ, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, तो एक बटा दो हो चुका, एक बटा बीस आ चुका। तो ये हमारा तो आ गया मूलधन, और ये आ चुका मेरे पास ब्याज एक वर्ष का। कितने वर्ष है, दो वर्ष है, तो गुना दो, और मूलधन क्या दिया गया है हमारे पास, नौ सौ रुपये। नौ सौ में से एक जीरो यहाँ से कट हुई, कितना आया पैंतालीस, और कितने वर्ष के लिए है, दो वर्ष के लिए, तो पैंतालीस दूनी नब्बे, कितना आ गया मेरे पास, ये आ गया साधारण ब्याज नब्बे रुपये। और अगर मूलधन की बात करी जाए तो बीस और एक इक्कीस, तो पैंतालीस गुना इक्कीस मेरे पास आ जाएगा नौ सौ नब्बे रुपये आ जाएगा मेरे पास मिश्रधन। ठीक, यही आ जाएगा आंसर इसका। मिश्रधन अगर पूछा जाए और अगर साधारण ब्याज पूछा जाए तो क्या आएगा मेरे पास, नब्बे रुपये। ठीक है, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन अच्छे समझ में आ चुका हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारह हज़ार रुपये का तीन से एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से आठ वर्षों का साधारण ब्याज क्या होगा। तो देखो सबसे पहले नॉर्मल क्वेश्चन अगर के करा जाए तो डायरेक्ट ही भाई कितना है, बारह हज़ार गुना कितना परसेंट है, तीन दूनी छः एक सात बटे दो। वार्षिक ब्याज की कितने वर्ष के लिए है, आठ वर्ष के लिए है। बटे में क्या करना था हमें, सौ करना था। ठीक, तो क्या आ गया मेरे पास सिंपल बारह हज़ार गुणा सात गुणा आठ बटे सौ गुना दो, ये आ चुका। अब यहाँ पर देखा जाए दो जीरो से दो जीरो कट जाती है और यहाँ पर आ, क्या होता है, चार दूनी आठ, यानी कि यहाँ चार आ गया। तो अब सिंपल नॉर्मल गुना करनी है, अब एक सौ बीस गुणा सात गुणा चार। ठीक, अब कर दो भाई नॉर्मल, बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी और चार सौ अस्सी गुणा हम जब सात में करेंगे तो कितना आएगा, तैंतीस सौ साठ, तैंतीस सौ साठ रुपये। ये तो आ गया मेरे पास साधारण ब्याज। और अगर देखा जाए मिश्र धन निकालने के लिए हमें क्या करना है, बारह हज़ार प्लस तैंतीस सौ साठ कितना आएगा, यहाँ पर आ जाएगा ये, ये आ गया पंद्रह तीन सौ साठ। ये क्या आता है मेरे पास, मिश्रधन आ जाता है। उम्मीद करता हूँ आपके अच्छे से क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा। ऐसे क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हैं। अगली वीडियो हम लेकर आएंगे टाइप टू। तो जिसने अभी तक चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.